आप सबी को मेरा नमस्कार हेलो आप सब कैसे हैं तो आपने मेरे चैनल पे अगर सब्स्राइब नहीं किया है वी तर तो सब्स्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीए ठीक है तो अब चलते हैं भाकरवडी बनाने के लिए भाकरवडी बनाने के हमने तैयारी कर ली है तो चलि यह देखिए भाकरवडी बनाने के लिए मैंने मैदा लिया है इस कप से मैंने डेड़ कप मैदा लिया है ठीक है और इसमें हम यह अजवायन डालेंगे अजवायन डालेंगे और यह कस्तूरी मेथी डालेंगे फिलेवर के लिए और नमक डालेंगे भाकरवडी बहुत त्यश्की नास्ता होता है, चाय के साथ इसको बहुत अच्छी तरह से खाने में बहुत अच्छा लगता है तो अब जो है, इसमें हम मोयन डालेंगे, चार चम्मज के बराबर और इसे हलके हाथों से गुथना है और इसे कड़ा गुथना है ठीक है तो अब हम इसको पहले अच्छी तरह से मिला लेंगे इसको बढ़िया से मिला लेंगे जब इसकी मुठी बन जाए तो समझ लीजिए बहुत अच्छी तरह से यह तयार हो गया है यह देखिए इसकी मुठी बन गई यानि आटा तयार हो गया है आप इसको हम हलके अहांतों से गुथ लेंगे और इसे कड़ा गुथना है यह देखिए मैंने यह कड़ा साना है और इसको हलके हांतों से मैंने साना है इसको जो है 15-20 मिनट के लिए हम धाग करके रख देंगे ठीक है इसको 15-20 मिनट के लिए मैं धाग के रख दोंगी अब हम चलते हैं भाकरवडी का मसाला तयार करेंगे तो यह है भाकरवडी का मसाला यह देखिए दो इस्पून मैंने लिया है सौप एक इस्पून जीरा लिया है और गेड़ इस्पून जो है मैंने खड़ी धनिया ली है और भाकरवडी बनाने के लिए मैंने यह चार चम्मच मैंने सफेद तिल लिया है और तीन चम्मच मैंने लिया है नारियल का बरुदा और यह जो है मैंने नमक अपने स्वाद अनुसार इसमें डालेंगे और इसमें जो है कस्मीरी लाल मिर्ज कलर के लिए मैंने एक चम्मच लिया है और आधा चम्मच के बराबर हल्दी लिया है और चीनी दो स्पून लिया है ठीक है कि जब तक के लिए तो तैयार हुता है 15 20 minority के लिए तब तक हम जो है इसको हल्का सो भून में हम इसको भोरेंगे ताकि इसका जो है मसाला अच्छी तरह से भून जाए और इसमें खुस्बू आने लगी है कि यह भाकर वरी में गालने का मसाला लेगे कर देखिए भून के तयार हो गया है अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे देखिए अब हम इसमें ग्राइंड करने के लिए डाल दिया है इसमें हम कस्मेरी लाल मेज मैंने डाला है एक चम्मस आधा चम्मस हल्दी है नमक है दो चम्मस चीनी है अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे देखिए मेरा मसाला यह तयार हो गया है बहुत बढ़िया खुसबू आ रही है यह देखिए यह मैंने मसाला ग्राइंड कर लिया है और बहुत टेश्टी मसाला तयार हो गया है और इसमें खुसबू यह बहुत अच्छी आ रही अब हम इसमें जो क्या करेंगे इमली का पल धम बनाने के लिए ये देखिए मैंने फुला रखा था अब इसमें मैंने खटी मिठी चट्नी बनाने के लिए ये देखिए मैंने गोड़ इसमें डालेंगे और इसको तयार करेंगे ठीक है ये खटी मिठी चट्नी बना रहे हैं ये देखिए ये मैदे कटो तयार हो गया है अब हम 15-20 मिनट के लिए हमने रखा था अब इसकी हमने दो लोई बना ली है ठीक है अब इसको हम जो है डे लेंगे अब इसमें हम इमली का पल्व लगाएंगे ताकि इसमें मसाला असाली से चपब जाए अब दो यह हमने खटी मिथी इंगली की चटनी बनाई है गोड़ में बनाई है अब हमने जो यह मसाला तयार किया था अब हम इसके उपर बिछा नहीं ताकि इस पर आसानी से चिपक ज़िए और इसको हलके हाथों से ऐसे इस तरह से उला दें ताकि इस चिपक जाए ठीक है और इसके किनारे किनारे से ऐसे इस तरह से ऐसे रोल बनाते हैं वे इस तरह से हलके हाथों से रोल बनाएंगे इस तरह से मैं यह रोल बनाएंगे इस देखिए मैंने काटके ऐसे तयार कर लिया है ठीक है अब इसमें खटी मिठी हम चप्नी लगाएंगे यह देखिए अब मन यह लगा दिया अब किनारे किनारे से धीरे धीरे अब हम रोल करेंगे ऐसे ऐसे हम रोल करेंगे अब ही तक तो दिखाई देखाता यह देखिए रोल मैंने तैयार कर दिया है अब इसको हम कटिंग कर लिए इस तरह से इसको इस तरह से दबा देंगे यह देखिए इस तरह से दबा देगे यह देखिए यह मेरा भकड़वारी बनकर तयार हो गया अब इसको हम तलने जा रहे हैं ठीक है यह देखिए इसको अब हम तल रहे हैं ठीक है यह देखिए यह देखिए वह देखिए यह देखिए यह देखिए झाल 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 झाल